नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास सेगमेंट News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें हम बात करेंगे आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स की। चलिए देखते हैं और जानते हैं मौसम का क्या अपडेट है। मध्य प्रदेश में जाता हुआ मानसून एक बार फिर से स्ट्रांग हो गया है। जी हां, इसके चलते प्रदेश के कई हिस्सों में जोरदार बारिश भी हो रही है। मौसम विभाग ने आज तेरह जिलों में फिर बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया है। बता दें कि ऐसे में विदाई के वक्त भी बादल जमकर बरस रहे हैं। हालांकि जल्द ही ठंडक ठंड भी है वो, वो भी दस्तक देने वाली है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के छह जिलों बुरहानपुर, धार, खंडवा, मंडला, छिंदवाड़ा और बैतूल को छोड़कर बाकी जिलों में मानसून जो है वो लौट चुका है। इसके बावजूद अक्टूबर के पहले स्ट्रॉन्ग सिस्टम से आधा एमपी तरबतर हो गया है। जी हां, उन जिलों में भी मूसलाधार बारिश हुई है जहां से मानसून दस दिन पहले ही लौट चुका है। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक मंगलवार को इंदौर, उज्जैन समेत तेरह जिलों में सिस्टम का असर होगा। बढ़ते आगे और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में दो दिवसीय खनन कॉन्क्लेव सत्रह और अठारह अक्टूबर को आयोजित होने जा रहा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के महत्वाकांक्षी विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस का दृष्टिकोण सत्रह और अठारह अक्टूबर को भोपाल में खनन कॉन्क्लेव आयोजित किया गया है। राज्य में खनन, तेल, गैस और खनिज आधारित उद्योगों की व्यापक संभावनाएं जो है वो प्रदर्शित होंगी। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा है कि मध्य प्रदेश खनिज संसाधनों से समृद्ध राज्य देश का एकमात्र राज्य है जो हीरे का उत्पादन करता है। मैंगनीज और तांबा अयस्क के उत्पादन में भी मध्य प्रदेश अग्रणी है। राज्य रॉक फॉस्फेट उत्पादन में दूसरे, सीमेंट उद्योग के लिए आवश्यक चूना पत्थर उत्पादन में तीसरा और कोयला उत्पादन में चौथे स्थान पर है। वहीं आगे मुख्यमंत्री ने कहा कि कोल गैस के उत्पादन में भी राज्य दूसरे स्थान पर है। कॉन्क्लेव से राज्य को खनन और खनिज आधारित उद्योगों का प्रमुख केंद्र बनाने की पहल की गई है। आपको बता दें, यह कॉन्क्लेव भोपाल में आयोजित किया जा रहा है जो सत्रह और अठारह अक्टूबर को होने वाला है। इस कार्यक्रम में उद्योगपतियों और खनन क्षेत्र के विशेषज्ञों को शामिल होने के लिए आमंत्रित भी किया गया है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल हमीदिया अस्पताल में काम करने वाले हजारों आउटसोर्स कर्मचारी पिछले तीन महीने से वेतन नहीं मिलने से आज से हड़ताल पर चले गए हैं। जी हां, इससे स्वास्थ्य व्यवस्था जो है हमीदिया अस्पताल की चरमरा गई है। वहीं अस्पताल में मरीज भी परेशान हो रहे हैं। अपनी कई मांगों को लेकर वार्ड बॉय, सफाई कर्मी, सुरक्षा गार्ड जैसे कर्मचारियों ने काम बंद कर दिया है। इसके चलते सुबह से ही यहाँ आने वाले मरीजों को परेशानियों का भी सामना करना पड़ रहा है, जहां एक तरफ मरीज के परिजनों को खुद ही व्हीलचेयर स्ट्रेचर धकाने पड़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ टेक्नीशियन की हड़ताल के चलते लोगों को पर्चा बनवाने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, हड़ताल कर रहे कर्मचारियों का कहना है कि पिछले तीन माह से उनका वेतन नहीं मिला है, जिससे उनका घर चलाना भी अब मुश्किल हो रहा है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश के दो विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव की तारीखों का अब ऐलान हो गया है। जी हां, बुदनी और विजयपुर सीट पर तेरह नवंबर को मतदान होने वाला है, जिसका परिणाम तेईस नवंबर को आएगा। बता दें कि शिवराज सिंह चौहान के सांसद बनकर केंद्र में जाने से बुदनी सीट जो है वो खाली हो गई थी। वहीं विजयपुर में रामनिवास रावत के कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल होने की वजह से उपचुनाव हो रहे हैं। ये बता दें आपको कि विजयपुर सीट पर मंत्री बनाए गए रामनिवास रावत के नाम पर पार्टी ने मुहर भी लगा दिया है। वहीं बुदनी सीट पर उम्मीदवार के नाम पर अभी मंथन जो है वो जारी है। आगे बढ़ते और बता दें कि मध्य प्रदेश में बढ़ते आपराधिक घटनाओं को लेकर कांग्रेस विधायक और पूर्व मंत्री लाखन सिंह घनघोरिया ने मोहन सरकार पर निशाना साधा है। जी हां, उन्होंने जबलपुर में मीडिया से चर्चा के दौरान ये कहा है कि शराब के अहाते बंद होने से प्रदेश में क्राइम ग्राफ बढ़ रहा है। इसका नतीजा यह है कि लोग अब सड़कों पर शराब पीकर बेवजह एक दूसरे से झगड़ा कर रहे हैं। यह थी आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।